Hi guys, welcome back to E brainz. आप देख रहे हैं वीडियोस ऑन डिमांड सीरीज और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा goods and service tax. वैसे ये टॉपिक बहुत बोरिंग है, बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है, तो अगर आप बोर होकर सो जाएं तो गलती सारी तुम्हारी। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस अजीब से आदमी के इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से सुन लो।
Instruction number 1, this is just an introduction to GST. Instruction number 2, do not skip the video otherwise this man will bore you to death. Instruction number 3. Feel free to ask your doubts in the comment box.
चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का सबसे बड़ा क्वेश्चन है जीएसटी क्या है, और उससे भी बड़ा क्वेश्चन है जीएसटी क्यों है। तो देखो, goods मतलब होता है जो चीज़ें हम कंज्यूम करते हैं और टच कर सकते हैं, और सर्विसेज मतलब होता है जो हम कंज्यूम करते हैं पर टच नहीं कर सकते हैं, उन पर जो टैक्स लगता है उसे जीएसटी कहते हैं। वैसे ये तुम्हें ये तो पता ही होगा कि कोई भी गवर्नमेंट हो उसका main source of income tax होता है और वो हम भरते हैं। ये टैक्स दो टाइप के होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स जिसके अंदर आता है इनकम टैक्स और वगैरह वगैरह, और दूसरा होता है इनडायरेक्ट टैक्स, इसके अंदर आता है VAT, luxury tax etcetera etcetera. ये ऐसे टोटल 17 टैक्सेस होते थे पहले 2017 से पहले, और इनके रेट्स पूरी कंट्री में अलग-अलग होते थे। पर आया साल 2017 और जीएसटी बनाए इन सब के लिए खतरा। ईयर 2017 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को एलिमिनेट कर दिया और जीएसटी लगा दिया, जिसके रेट्स पूरी कंट्री में एक जैसे थे। पर हाँ, ज़रूरी आइटम्स जैसे फूड ग्रेन्स, दवा दारू, बियर, वोडका, रम, इन सब पर जीएसटी नहीं लगता है।
Do not listen to this man, he is misleading you. Everything taught by him is wrong. Why are you wasting your time? Go play Among Us, Free Fire or PUBG.
अबे चुप। तो अब बात करते हैं जीएसटी कितने टाइप का होता है। तो जीएसटी नाम के जानवर की दो प्रजातियां पाई जाती हैं। पहला होता है इंट्रा स्टेट जीएसटी, जिसके अंदर आता है सीजीएसटी और एसजीएसटी, जो स्टेट के अंदर हो रही ट्रांजैक्शंस पर लगता है। और दूसरा है इंटर स्टेट जीएसटी, जिसके अंदर आता है आईजीएसटी, जो दो या और स्टेट्स के बीच हो रही ट्रांजैक्शंस पर लगता है। वैसे सीजीएसटी और एसजीएसटी के रेट्स हमेशा इक्वल होते हैं। देखो, नाम से ही पता चल रहा है, सीजीएसटी मतलब जो जीएसटी सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है, और एसजीएसटी मतलब जो जीएसटी स्टेट गवर्नमेंट को जाता है। और आईजीएसटी के केस में सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि कितना हिस्सा किसको जाएगा और कितना हिस्सा सेंट्रल गवर्नमेंट रखेगी। अगर इतना समझ गए तो बहुत अच्छा है, वरना गलती सारी तुम्हारी। वीडियो दोबारा देखो।
अब बात करते हैं इनपुट और आउटपुट जीएसटी की, फिर करेंगे कैलकुलेशंस। तो इसके लिए मैं एक सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूँ जो आपको हर किताब, हर सवाल, हर जवाब में मिल जाएगा। और देखो सौ रुपये का एक एग्जांपल लूँगा क्योंकि सौ रुपये का परसेंटेज निकालना बहुत आसान होता है। तो देखो एक कंपनी है, दूसरा दुकान वाला है और तीसरा है विनोद। तो दुकान वाले ने कंपनी से सौ रुपये का मैगी का पैकेट खरीदा और उस पर दस परसेंट टैक्स भरा, मतलब पाँच परसेंट सी जी एस टी और पाँच परसेंट एस जी एस टी। और इसे हम कहेंगे इनपुट जी एस टी, क्योंकि जो जी एस टी सामान इनपुट मतलब लेने पर पड़ता है वो इनपुट जी एस टी हुआ। अब मैगी के पैकेट की कॉस्ट हो गई एक सौ दस रुपये, क्योंकि सौ रुपये का दस परसेंट हुआ दस रुपये। अब यही मैगी एक सौ बीस रुपये की दी गई विनोद को, क्योंकि विनोद ने जब ख़रीदा तो भाई दुकान वाले को प्रॉफिट भी तो कमाना है, तो अब विनोद जीएसटी भी भरेगा। तो अब एक सौ बीस रुपये का दस परसेंट जीएसटी हुआ बारह रुपये, और ये बारह रुपये विनोद द्वारा भरे जाएंगे। और ये हुआ आउटपुट जीएसटी, जो सामान आउटपुट करने पर मतलब बेचने पर दुकान वाला कलेक्ट करता है और हम भरते हैं। देखो जो टैक्स दुकान वाले ने भरा था वो दस रुपये था, वो कंपनी को गया और उसके पास से गवर्नमेंट को। पर अब जो दुकान वाले ने हमसे टैक्स कलेक्ट किया है, मतलब विनोद से टैक्स कलेक्ट किया है, वो पूरा गवर्नमेंट को नहीं जाएगा। अब निकलेगा आउटपुट और इनपुट जीएसटी का डिफरेंस, मतलब बारह माइनस दस रुपये, वो हुआ दो रुपये। और यही दो रुपये दुकान वाला एज अ टैक्स भरेगा और बाकी बचे दस रुपये उसके द्वारा पे किए गए टैक्स को रिकवर करेगा, मतलब सेट ऑफ करेगा। तो एक सौ बीस रुपये में वो दो रुपये टैक्स भरेगा और आठ रुपये कमाएगा। अगर समझ गए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो गलती तुम्हारी नहीं है, टॉपिक ही कुछ ऐसा इतना बोरिंग है कि तुम्हें जल्दी समझ नहीं आएगा। अगर नहीं समझ आया तो वीडियो दोबारा से देख लो।